एक जन्म लेने के बाद, जीवन का एक खेल पूरा करने के बाद, जब आत्मा आत्मा लोक में उसके द्वार पर, आत्मिक द्वार पर पहुँचती है, तब उसका स्वागत करने के लिए उसके इस जन्मों के जो स्वर्गीय संबंधी हैं, जो कि आत्मा लोक में हैं, उनसे उनकी मुलाकात होती है। और ठीक इसी तरह से जब आत्मा वापस पृथ्वी पर जाने की तैयारी में है, एक बार फिर से दूसरा जन्म लेने की तैयारी में है, तब उसकी मुलाकात उसके आने वाले जीवन में जो उसके निकटतम 10-15 लोग जो उसके बहुत निकट हैं, वो जब जब वो धरती पर जन्म लेगा, भविष्य में उसके जीवन में जो 10-15 आत्माएँ जिनके साथ उसके कार्मिक अकाउंट हैं, वो जो उसके जीवन में आएँगी, उनके साथ इस पहचान कक्ष में एक मुलाकात होती है और एक पहचान प्रदान की जाती है। मतलब आत्मा को उसको एक पहचान प्रदान की जाती है कि ये जो 10 से 15 व्यक्ति हैं और भविष्य में जो अब तुम धरती पर जीवन लेने जा रहे हो, उसमें ये तुम्हारे निकटतम व्यक्ति होंगे। जैसे कि मृत्यु के बाद वो आता है तो अपने वो पिछले जीवन के निकटतम व्यक्तियों से मिल रहा है, तो ऐसे ही जब वो आत्मा लोक से वापस जन्म लेने की प्रक्रिया में जा रहा है तो अब वो उन लोगों से मुलाकात करता है पहचान कक्ष में जो आने वाले जीवन में उसके उसके एक साथी होंगे। जो ये मुलाकात होती है, इस मुलाकात में आत्माओं को एक पहचान प्रदान की जाती है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि स्वयं डॉक्टर न्यूटन के साथ ऐसा हुआ कि जो उनकी धर्मपत्नी थी, जब पहली दफ़ा उन्होंने अपनी धर्मपत्नी, जिसको वो उस समय जानते भी नहीं थे, उसकी पत्रिका में फ़ोटो देखी, जो कि एक मॉडल और नर्स थी, तो उन्हें एक अट्रैक्शन महसूस हुआ। वो स्वयं भी नहीं जानते थे कि क्यों ये अट्रैक्शन महसूस हुआ, लेकिन उन्हें एक खिंचाव महसूस हुआ। बस यही एक आत्मिक पहचान का सिंबल है कि ये जो आत्माएँ होती हैं, जिनका बहुत, जो हमारे जीवन को अर्थ प्रदान करती हैं, जिनका एक महत्वपूर्ण रोल होता है हमारे जीवन में, इनकी भी एक पहचान होती है जो उसमें क्लिक करती है जब हम जन्म ले लेते हैं और जीवन जी रहे होते हैं, और उस समय जब ये हमारे से मुलाकात होती है इन आत्माओं की, तो उस समय पर जो ये आत्मिक पहचान प्रदान की जाती है ना पहचान कक्ष में, वो कार्य करती है और आत्मा को एक सिग्नल जैसा मिलता है कि ये व्यक्ति कुछ विशेष है। हर आत्मा को देख के ये ऐसी फीलिंग मन में उत्पन्न नहीं होती, कुछ एक विशेष आत्माएँ ही होती हैं जिन्हें पहचान कक्ष में पहचान प्रदान की जाती है।
गृह वापसी की, यानी मृत्यु के बाद जब आत्मा लौट के आती है आत्मा लोक में, उस समय जो उसकी अपने प्रियजनों से मुलाकात होती है वो बहुत शांत होती है, सुखद होती है। लेकिन इस पहचान कक्ष में आत्मा की अपने आने वाले जीवन में जो उसके 10-15 करीबी संबंधी होंगे, उनसे जो उस, उनकी मुलाकात हो रही है, जो जो एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करेंगे उसकी लाइफ में, वो रोल पॉजिटिव या इसके विपरीत कैसा भी हो सकता है, उनसे जो उनकी पहचान होती है। लेकिन उसके साथ साथ इस पहचान कक्ष में अनेकों आत्माओं के झुंड होते हैं जो इसी प्रोसेस से गुजर रही होती हैं, जो पृथ्वी पर जन्म लेने की तैयारी में होती हैं, और अनेकों ऐसे समूह होते हैं जिन्हें उनके आने वाले जीवन में जिन विशेष आत्माएँ जो अर्थ प्रदान करेंगी उनके जीवन को, जो उनके जीवन की दिशा का निर्धारण करेंगी, उनसे उनकी मुलाकात होती है, उनको आपसी पहचान प्रदान की जाती है। तो जितनी की जन्म मृत्यु के बाद जो मुलाकात होती है वो शांत होती है, लेकिन यहाँ एक दायरा बहुत बड़ा होता है, ये मुलाकात उतनी शांत नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर बेहिसाब बड़ा समूह है, अनेकों आत्माएँ हैं उस पहचान कक्ष में जो जन्म लेने के इस प्रक्रिया के प्रोसेस से गुजर रही हैं। अब एग्जैक्टली मैं माध्यम के शब्दों में बताने जा रही हूँ। माध्यम का कहना था कि जब वो एक जीवन जी के आत्मालोक में आया, तब वो क्योंकि अचानक से उसने अपनी देह को खोया था, वो बहुत हक्का बक्का सा था, लेकिन यहाँ पर उसके आसपास करोड़ों आत्माएँ हैं और अच्छी खासी वार्तालाप भी चल रही है उम्मीदों के साथ। हमारी ऊर्जा बढ़ी हुई है, मतलब ये कि आने वाले जीवन में जो संस्कार परिवर्तन करने हैं, जो एक ध्येय लेके आई है आत्मा आत्मा लोक से, तो वो बहुत ऊर्जावान अपने आप को महसूस कर रही है कि जैसे नई क्लास में बच्चा जाता है तो एक ऊर्जा से भरा हुआ होता है ना कि नहीं अब मैं बहुत अच्छा परफॉर्म करके दिखाऊंगा, अब तो मैं क्लास में फर्स्ट आके दिखाऊंगा। बस कुछ इसी तरह की ऊर्जा से जन्म लेने से पूर्व आत्मा भी भरी भरी हुई होती है कि मैं अब अपनी संस्कारों में परिवर्तन करके अपने कार्मिक अकाउंट को पॉजिटिव बनाकर जो लेसन मैंने सीखने हैं उन्हें पूरा करके अच्छे तरीके से अपना जीवन जी के तरक्की की ओर कदम बढ़ा के आत्मालोक में आऊंगा। तो वो बहुत ऊर्जावान होती है उस समय पर जब वो पहचान कक्ष में होती है, यानी जन्म लेने की बिल्कुल अंतिम सीढ़ी पर उसका पैर होता है। आत्माएं ध्वनियों को और गंध को, इनकी स्मृतियों को संजो कर रखती हैं और पहचान कक्ष में जो पहचान दी जाती है उसका वो बहुत अनोखी पहचान भी हो सकती है। इस पहचान को पहचान चिन्ह के रूप में या या इसे आप एक सिग्नल कह सकते हैं, इस रूप में आत्मा के अंदर ये चीज़ फ़ीड होती है। जैसे कि जब आत्मा के मस्तिष्क में इन संकेत सूत्रों को अंकित कर दिया जाता है तो इंसान के रूप में जब उस व्यक्ति से मुलाकात होती है, तब ये याद ताज़ा हो जाती है कि इस व्यक्ति से कुछ ये ये हमारे जीवन में कुछ अर्थ रखता है। इस जीवन में जब कुछ विशेष क्षणों में कुछ महत्वपूर्ण बात होने वाली होती है, जीवन का कोई विशेष मोड़, कोई समय ऐसा जब कुछ घटना विशेष है जो घटने वाली है, चाहे आपके वो कैरियर से रिलेटेड हो, चाहे आपकी वो जीवन की दिशा को परिवर्तित करने वाली हो, चाहे वो आपके जीवन साथी से रिलेटेड हो, कुछ भी महत्वपूर्ण जब घटित होने वाला होता है, तब ये जो संकेत होते हैं, ये संकेत कह लीजिए या आत्मिक पहचान कह लीजिए, ये हमें उस स्थिति को समझने में और इंसान के रूप में उस व्यक्ति के साथ जुड़ने में ये संकेत सूत्र जो होते हैं, ये बहुत मददगार होते हैं। और ये एक तरह से अंतिम तैयारी कक्षा होती है, क्योंकि भूलोक पर बिना इन चिन्हों के एक दूसरे को आत्माएँ पहली बार में नहीं पहचान पाती हैं। जब एक आत्मा सभी कुछ भूलने के बाद, यानी कि वो नियति के घेरे में अपना जीवन देख भी चुकी है, लेकिन जन्म लेते बाद जब वो सब कुछ भूल जाती है, यानी एक सब कुछ भूल के जब वो भूलोक पर जाती है, तब हम जिस आत्मा की शक्ति को खोजते हैं, वो ये जो पहचान चिन्ह होते हैं, जो हमारे जीवन में जो लोग आते हैं, जो हमारे जीवन को अर्थ प्रदान करते हैं, इनसे मुलाकात के साथ हम वो सबक भी सीखते जाते हैं जिनके लिए हम पृथ्वी पर आए हैं, और हमारी आत्मा की शक्ति भी बढ़ती जाती है। क्योंकि ये तो आप भी मानेंगे कि जैसे जैसे आप जीवन जीते हैं, जीवन के अंत में आप पहुँचते हैं, तो बहुत कुछ सीखा हुआ होता है आपने, अनुभव की बहुत बड़ी गठरी आपके साथ होती है। और कितनी ही बार हमारे सबक बड़ी आसानी से बहुत जल्दी सुलझ जाते हैं, और कई बार ऐसा नहीं भी होता है। ये पहचान चिन्ह हमारे जीवन में कुछ अर्थपूर्ण, महत्वपूर्ण घटित होने वाला है, इसके सिग्नल होते हैं। और कई बार ये पहचान चिन्ह बहुत ही व्यवहारिक होते हैं। जैसे कि यहाँ माध्यम ने बताया कि एक उसके जान पहचान की महिला जो कि गले में एक चांदी का पेंडेंट पहनेगी, ये चांदी का पेंडेंट ये ये एक चिन्ह है। जब ये धूप में चमकेगा और इसकी नज़र, मतलब माध्यम की नज़र उस पेंडेंट पे जाएगी, तब वो उस महिला के प्रति बातचीत करने के प्रति उसके साथ आकर्षित होगा। और ये महिला उसे लोगों का आदर सम्मान कैसे सिखाया जाता है, किस प्रकार उसके अहंकार भाव को समाप्त करने की, उसके अंदर दूसरों के प्रति आदर भाव और प्रेम भाव जागृत करने की, ये चीज़ सिखाने की वजह वो महिला बनेगी। अब ये पेंडेंट एक पहचान है, ये चिन्ह है आत्मा के लिए। लेकिन अब जब वो महिला वो वजह बनेगी, निमित्त बनेगी, उसको अन्य आत्माओं का से आदर सम्मान कैसे करना है, किसी के किसी के भी प्रति रिस्पेक्टफुल कैसे रहना है, ये सिखाने की वजह बनेगी। वो प्रक्रिया किस प्रकार होगी, वो घटनाएँ किस प्रकार घटेंगी, ये एक अलग पहलू है, ये, ये नियति के घेरे में देखा गया है। लेकिन ये जो चुनाव चुन ये जो चिन्ह प्रदान किया गया है, ये चिन्ह, ये पेंडेंट, ये चिन्ह है उस महिला से मुलाकात का। जब वो महिला से उस व्यक्ति की मुलाकात होगी तो उसके गले में चमकता हुआ ये चिन्ह जब उसकी आँखों पर, यानी वो वो पेंडेंट जब उसकी आँख आँखें उस पेंडेंट को देखेंगी तब उसके अवचेतन मन में ये स्मृति जागृत हो जाएगी और वो उस महिला से बातचीत करने के प्रति, उससे संबंध बनाने के प्रति आतुर होगा। और यहाँ पर नियति के घेरे में उसने साफ साफ ये भी देखा है कि वो एक मोटरसाइकिल चलाते हुए गली के मोड़ पर उस महिला से टकराएगा और उस समय उस महिला के गले में ये पेंडेंट होगा और ये महिला उसके जीवन में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करने वाली है। भविष्य में जो उस माध्यम के जीवन में पत्नी का रोल प्ले करने वाली आत्मा है, उसकी हँसी, उसके शरीर की खुशबू, ये वो चिन्ह है जो माध्यम को अपनी जीवन में जो आने वाली उसकी जीवन में पत्नी का रोल प्ले करेगी आत्मा, उसकी तरफ आकर्षित करेंगी। ठीक इसी प्रकार से उस महिला को भी जिसके जीवन में माध्यम पति बन के जाएगा, उसको भी कुछ चिन्ह प्रदान किए गए हैं जिससे अवचेतन रूप से उसकी आत्मा पहचान लेगी कि ये कुछ महत्वपूर्ण व्यक्ति है जो उसके जीवन में अर्थ रखता है। और इन सभी शारीरिक विशेषताओं में जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण स्थान होता है वो हमारी आँखों का होता है। जैसा कि कहा जाता है कि आँखें हमारी आत्मा की खिड़कियाँ होती हैं, तो आँखें उन चिन्हों के द्वारा जो भावनाएँ जागृत करने की वजह बनती हैं, अवचेतन रूप से हमारी भावनाओं को जागृत करने की वजह बनती हैं, हमें ये बतलाने की वजह बनती हैं कि ये व्यक्ति एक अर्थपूर्ण स्थान रखता है हमारे जीवन में। और जब आत्मा इन चिन्हों को भूल कर, इन पहचान चिन्हों को भूल कर किसी अन्य व्यक्ति का चुनाव कर लेती है, तब एक जो महत्वपूर्ण सबक है, उसके जीवन की जो दिशा है वो परिवर्तित हो सकती है और वो बहुत बेहतरीन स्थिति नहीं होती, क्योंकि ये चीज़ एक नीति के घेरे में निश्चित की जाती है कि ये व्यक्ति आपके जीवन में ये रोल प्ले करेगा, आपको ये सिखाने की वजह बनेगा। और जब वो पहचान चूक जाती है तो वो जो सिखाने की वजह बनना है वो चीज़ भी चूक जाती है, जो कि ये प्रकृति फिर आगे व्यवस्था करती है कि दोबारा फिर से आपकी उन व्यक्ति से मुलाकात हो और आप फिर से एक दूसरे के जीवन में रोल प्ले करने की वजह बने। ये प्रकृति दोबारा से ही व्यवस्था करती है कि आपकी फिर से उनकी मुलाकात हो और उस समय ये चिन्ह आपके मन में जागृत हो। यानी प्रकृति द्वारा हम मनुष्य यदि गलती भी कर रहे हैं तो हमें दोबारा दोबारा बार बार मौके प्रदान किए जाते हैं कि अब सही निर्णय ले लिया जाए, अब सही निर्णय ले, ले लिया जाए। यानी कि चाहे हमारी किस्मत में जो कुछ लिखा है वो निर्धारित है, लेकिन कर्म हमेशा हमारे साथ रहता है। और कई बार जब आत्मा अपने उस चिन्ह को भूल कर गलत मार्ग पर चल देती है, तब इसके जो रिजल्ट होते हैं वो बहुत सुखद नहीं होते। जिस कार्य को करने के लिए, सीखने के लिए वो आई है, वो अधूरा रह सकता है। लेकिन ये प्रकृति दोबारा से ऐसी व्यवस्था करती है कि आप अपने कार्य को पूर्ण कर सकें। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। एक जन्म लेने के बाद।